हेलो एवरीवन, मैं विपिन कुमार सिंह गोल संस्थान से। आज मैं उन बच्चों से बात करना चाहूँगा जो GOAL TALENT SEARCH EXAM के बारे में जानना चाहते हैं या उसमें पार्टिसिपेट करना चाहते हैं। GOAL TALENT SEARCH EXAM एक व्यवस्था है जो छात्रों को प्रोवाइड किया जाता है। वैसे छात्र जो क्लास सिक्स, सेवन, एट, नाइन और टेंथ में पढ़ाई कर रहे हैं या एलेवन ट्वेल्थ में मेडिकल इंजीनियरिंग की तैयारी कर रहे हैं, ऐसे छात्रों के लिए GOAL TALENT SEARCH EXAM एक बहुत सुनहरा अवसर लेकर आता है उन बच्चों के लिए जिन्होंने सपने देखे हैं, बड़े सपने देखे हैं, बहुत अच्छा कुछ करना चाहते हैं। और जैसा हमने देखा है पिछले कई वर्षों से, छात्र के अंदर सपना बहुत बड़ा है, सोच भी बहुत बड़ी है, करना भी चाहते हैं वो अच्छा, बट कैसे किया जाए, किस तरीके से किया जाए, कितना धन लगता है, कितना उसमें परेशानी हो सकती है, किस तरीके से पढ़ाई करनी चाहिए, ये सारी बातों से कहीं ना कहीं वो बच्चे उलझे होते हैं। और फिर लगता है कि जब सॉल्यूशन उनको नहीं मिल रहा होता है तो कभी सोशल मीडिया से कुछ सीखते हैं, किसी और से सीखते हैं। मुझे लगता है कि इस जगह पे एक बहुत संजीदगी के साथ सोचना ज़रूरी होता है। हर उस संस्थान का और शिक्षकों की जवाबदेही होती है कि उन बच्चों के लिए क्या हम कुछ कर सकते हैं जिन्होंने बड़ा सपना देखा है, जो बहुत अच्छा कुछ करना चाहते हैं। तो GOAL TALENT SEARCH EXAM के माध्यम से गोल संस्थान अपनी जिम्मेवारियों को लेते हुए उन छात्रों को वहाँ से आ, लिफ्ट करना चाहती है जो बच्चे बड़े सपने देखे हैं, अच्छा कुछ करना चाहते हैं, आर्थिक स्थिति से कमज़ोर हैं या फिर उन्हें उस लेवल पे कैसे आगे बढ़ना है ये जानकारी नहीं है। तो पिछले कई वर्षों से ये काम करते हम आ रहे हैं, सोलह वर्ष हो गए काम करते हुए। और हमने देखा है कि जो बच्चे इसके माध्यम से आगे धीरे धीरे अपने आप को बढ़ाए हैं, प्रोत्साहित होते हुए आगे अपनी पढ़ाई किए हैं, उनके काफ़ी सकारात्मक रिजल्ट आए हैं। तो पहले तो मैं ये बता दूँ कि GOAL TALENT SEARCH EXAM है क्या। तो एक ऐसी व्यवस्था जहाँ छात्रों के टैलेंट को सर्च किया जाता है अलग-अलग माध्यम से, और बहुत सारे संस्थान भी इस काम को करते हैं। थोड़ा अलग है हमारा, इसे समझने की आवश्यकता है। हमारे यहाँ जो बच्चे आते हैं TALENT SEARCH EXAM का पहला फेज़ देंगे। पहला फेज़ तो इस बार थोड़ा बदलाव के साथ हुआ है, जैसे प्रीलिम्स का होगा टेस्ट जो ऑफलाइन भी होगा और ऑनलाइन होगा। ऑफलाइन उन बच्चों के लिए जहाँ तक हम स्कूल तक पहुँच पा रहे हैं, ऑनलाइन उन बच्चों के लिए हो रहा है जो छात्र हमारे तक नहीं पहुँच रहे हैं या हम उनके तक नहीं पहुँच पा रहे हैं। तो ऐसे में जो पहला टेस्ट होगा वो ऑनलाइन का टेस्ट होगा। इसके बाद जो दूसरा टेस्ट होगा जिसमें चयनित बच्चे होंगे, ऑफलाइन ऑनलाइन में जो चयनित बच्चे होंगे, इन्हें दूसरे एग्जामिनेशन के लिए फिर ऑफर किया जाएगा और दूसरे एग्जामिनेशन ऑफलाइन मोड में होगा और उसमें जोनल हेड में होता है, जहाँ पे जोन का हेड ब्रांच है उस जगह पे हम लोग करेंगे। तो बिहार में लगभग पंद्रह से सोलह सेंटर्स होंगे जहाँ पे बच्चे आकर वो टेस्ट दे सकते हैं। बिहार के अलावा झारखंड में, छत्तीसगढ़ में, उड़ीसा में, यूपी में, वेस्ट बंगाल में, पाँच राज्यों में ये एग्ज़ामिनेशन बिहार के अलावा मतलब कुल मिलाकर छः राज्यों में ये टेस्ट कंडक्ट किया जा रहा है। इसमें बच्चे दूसरे टेस्ट में जितने अपीयर होते हैं उनमें से जो चयनित बच्चे होंगे उन्हें सेमिनार में बुलाया जाता है, वो वर्कशॉप होता है जहाँ पे एक्सपर्ट होते हैं और छात्रों को ये बताते हैं कि कैसे और किस रास्ते आप आगे बढ़ेंगे। एक जो सबसे अनूठा और सबसे अच्छा पार्ट इसका होता है कि वो बच्चे जो चयनित होकर आ रहे हैं, हर जितने भी पार्टिसिपेंट्स हैं सबको मेडल और सर्टिफिकेट मिलता है। मेडल उसके उत्साह को बढ़ाता है, सर्टिफिकेट और मेडल जब बच्चों को मिलता है, प्रोत्साहित होकर जाते हैं, वो पढ़ाई करते हैं, तो नेक्स्ट ईयर के लिए ज़्यादा अच्छी रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ वो पढ़ाई करते हुए अच्छा स्कोर भी करते हैं। ये देखा गया है कई वर्षों से। और ख़ासकर जो जोनल जोनल जो रैंकर्स होंगे या फिर ऑल इंडिया रैंकर्स होंगे, तो ऐसे बच्चों को एक स्पेशल प्राइजेस दिया जाता है। वो प्राइज़ एक माध्यम है जो बच्चों के उत्साह को बढ़ाए। जैसे लैपटॉप दिया गया, टैब्स दिए गए, बैग्स दिए गए, घड़ी दिए गए, और भी कुछ ऐसे ऐसे प्राइजेस जो बच्चों के प्रोत्साहन को बढ़ाए, उसको प्रोत्साहित करे। तो ये हमारा पर्पस है। ज़रूरी नहीं है कि गोल संस्थान में आएगा, पढ़ाई करेगा तब हम सिर्फ स्कॉलरशिप देंगे। वो किसी भी संस्थान में पढ़ाई करें। हमारे यहाँ अगर आपने आकर परफॉर्म किया है, आपने अच्छा प्रदर्शन किया है, तो निश्चित रूप से ये प्रदर्शन का जो पारितोषिक है, जो उसका प्राइज़ है आपको, वो आप तक पहुंचेगा। उत्साह के साथ और सही मार्गदर्शन के साथ आप उसके बाद आगे बढ़ते हैं, आप अच्छा करने की कोशिश करते हैं और धीरे-धीरे बड़े सकारात्मक रिजल्ट आते हैं आपके। और अभी भी मैं देखता हूँ कि जब बच्चों से हमने, हमारा जो एक्सपीरियंस है कि बच्चों से जब हम लोग बात करते हैं वहाँ मंच पे जाकर उस सेमिनार में, और मेडल हम लोग बच्चों को देते हैं और सर्टिफिकेट्स देते हैं, अवार्ड देते हैं, चार साल छः साल के बाद बच्चे आकर बताते हैं कि सर उसके वजह से हमने, हमें इतना मोटिवेशन मिला था, हमने अपनी पढ़ाई करनी शुरू की और फिर नेक्स्ट ईयर हम ये वाला प्राइज़ लिए, उसके बाद ये प्राइज़ लिए और फाइनली हम यहाँ पे हैं। तो मैंने देखा है कि वो आईआईटी की बात करते हैं, वो मेडिकल कॉलेज में पढ़ाई कर रहे हैं, वो सिविल सर्विसेज क्वालिफाई कर गए हैं, लॉ प्रोफेशनल बने हैं, अलग अलग स्ट्रीम में। ज़रूरी नहीं है कि मेडिकल इंजीनियरिंग वाले बच्चों को ही सिर्फ प्राइज़ मिले, किसी भी स्ट्रीम में आप अगर अपना सपना देखें और जाना चाहते हैं तो हर उस स्ट्रीम के बच्चों को प्रोत्साहित करना GOAL TALENT SEARCH EXAM का प्राइम फोकस होता है। ये हमारी प्राथमिकता होती है। तो मैं आप सभी वैसे छात्रों को आह्वान करता हूँ, आपके सामने मैं GOAL TALENT SEARCH EXAM को प्रस्तुत करता हूँ। एक मौका है, एक अपॉर्चुनिटी है अपने टैलेंट को जानने का, परखने का, और इतने सारे बच्चों के बीच में ये जाने कि हम कहाँ अभी स्टैंड कर रहे हैं। लगभग चालीस हज़ार बच्चे लास्ट ईयर थे, अपीयर हुए थे, हो सकता है इससे ज़्यादा हो या इसके आसपास तो ज़रूर होंगे। इतने बच्चों में आपकी अपनी पोजीशनिंग पता चलती है, आप की गलतियाँ पता चल जाती हैं, कैसे आप सुधार कर सकते हैं ये पता चलता है। एग्जामिनेशन का जो टेम्परामेंट होता है, जैसे ओ एम आर कैसे कलर किए जाएँ, गिवन टाइम में कैसे किए जाएँ, ये सारी जानकारी आपको मिलता है। और उस आधार पे जब उस उस लेवल पे जब रणनीति आप बनाते हैं तो आप एक सफल विद्यार्थी बन जाते हैं और आपके लिए तालियां बजती हैं। तो मैं आपको शुभकामना देता हूँ, GOAL TALENT SEARCH EXAM के माध्यम से अपनी क्षमता को पहचानें, अपनी गलतियों को जानें, सुधारने की कोशिश करें और किस रास्ते आपको आगे बढ़ना है, जो जवाबदेही गोल संस्थान लेकर आगे बढ़ी है, इसके कदम से कदम आप मिलाकर आगे चलें। आप सफल होंगे, हमें भी खुशी मिलेगी। सबको बहुत सारी शुभकामना। Thank you so much.